उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने सोमवार को कहा कि मथुरा के वृंदावन, गोवर्धन, नंदगांव, बरसाना, गोकुल, महावन और बलदेव में जल्द ही मांस और शराब की बिक्री बंद कर इन कार्यों में लगे लोगों का अन्य व्यवसायों में पुनर्वास किया जाएगा।
सीएम के इस फैसले पर यूपी कांग्रेस के अध्यक्ष अजय कुमार लल्लू ने अपनी प्रतिक्रिया दी है, आइए दिखाते हैं।
देखिए, मुख्यमंत्री आदित्यनाथ जी पूजा कम दिखावा ज़्यादा करते हैं और हम सब लोग पूजा करते हैं, हिंदू धर्म को मानते हैं, सभी धर्मों का सम्मान करते हैं और त्यौहार और पूजा पाठ करना, हर्षोल्लास के साथ मनाना, खुशियां बांटना, श्रद्धा के साथ, भाव के साथ मंदिरों में जाना, ये हमारी पुरानी परंपरा रही है। योगी आदित्यनाथ जी अभी नए धरती पर आए हैं। इसके पहले भी हमारे बुजुर्ग, हमारे परिवार और हमारे पुराने पीढ़ी के लोग भगवान और देवी देवता और त्यौहार और पर्व मनाते रहे हैं। शायद मुख्यमंत्री जी अज्ञानता के शिकार हैं। मुख्यमंत्री का जो बड़बोलापन है उसका खामियाजा उत्तर प्रदेश भुगत रहा है। उन्होंने कहा इंसेफ्लाइटिस खत्म हो गया। गोरखपुर में, कुशीनगर में, महाराजगंज में इंसेफ्लाइटिस के नाते बच्चों के मौत का सिलसिला जारी है। वही स्थिति फैजाबाद, फिरोजाबाद, आगरा, मैनपुरी, मथुरा, एटा और कासगंज भी बड़े पैमाने पर बच्चों के मरने की खबर आ रही है। फिरोजाबाद में तो अड़सठ लोगों की अब तक मौत हो गई, जिसको मीडिया ने प्रकाशित किया है। मैं समझता हूं कि आप अस्पतालों में रिपोर्टिंग करने पर रोक लगा सकते हैं, लेकिन बीमारी को छिपाकर क्या मैसेज देना चाहते हैं? इंसेफ्लाइटिस के जो टीके हैं वो नहीं थे गोरखपुर में। ये आलम है उत्तर प्रदेश का। केवल ब्रांडिंग से और इवेंट से और केवल मीडिया मैनेजमेंट से उत्तर प्रदेश चलेगा। आप उनके बच्चों के जो लोग काल के गाल में समाये, जिन्होंने अपने बच्चा खोया, उसके मौत के जिम्मेदार सिर्फ उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हैं। जाकर आपने क्या किया? घूम के चले आए। इसके अलावा कोई उपाय, कोई साधन, कोई व्यवस्था? अस्पतालों में डॉक्टर नहीं, एएनएम नहीं, वार्ड बॉय नहीं, टेक्नीशियन नहीं, कौन देगा? ये उत्तर प्रदेश सरकार की जिम्मेदारी है।
इस मुद्दे को सदन में भी उठाऊंगा और सड़कों पर भी मजबूती के साथ परिवार के लोगों को न्याय मिले इसकी लड़ाई। देश में जो हालात है, अघोषित इमरजेंसी है। आदरणीय राहुल गांधी जी बार-बार सरकार पर यह बात बताते हुए निरंतर उन्होंने मीडिया के सामने, सदन में, संसद में चर्चा की। रेल बेचा, हवाई जहाज बेचा, हवाई अड्डा बेचा, एलआईसी बेचा, डाकघर बेचा, इंडियन ऑयल बेचा, भारत पेट्रोलियम बेचा। और आने वाले दिन में जो हालात देश के सामने सार्वजनिक उपक्रम निगम से लेकर सभी बड़े पैमाने पर यह सरकार एक एक करके हम दो और हमारे दो के लोगों को देने का काम कर रही है। देश के नौजवानों के सामने तो रोजगार का संकट है ही, खासकर मध्यम वर्ग, छोटा वर्ग पूरी तरह हताशा और निराशा के जीवन जीने पर विवश है। आदरणीय राहुल गांधी जी के नेतृत्व में, आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष सोनिया गांधी जी के निर्देशन पर पूरे देश में कांग्रेस पार्टी इस सरकार का भंडाफोड़ करेगी। निंदा करता हूं इस देश के प्रधानमंत्री का, निंदा करता हूं हरियाणा के मुख्यमंत्री का। जय जवान जय किसान का नारा, मुंह में राम बगल में छुरी। एक तरफ आप कहते हैं किसान सम्मानीय है, एक तरफ आप किसान से बात करने की बात करते हैं, दूसरी तरफ जब किसान अपने अधिकार की बात करता है लाठी चलाते, सर फोड़ते हैं। क्या आप देश को दे रहे हैं? तीन काले कानून के खिलाफ नौ महीने से धरना चल रहा है, दुनिया का रिकॉर्ड बन रहा है। इतना बड़ा आंदोलन, इतने दिन तक आंदोलन चलने वाला कोई आंदोलन नहीं। किसका सम्मान कर रहे हैं? ना किसान की, ना जवान की, ना नौजवान की। सरकार का चेहरा उजागर हो चुका है। कांग्रेस पार्टी किसान नौजवान के साथ खड़ी है, जवान के साथ खड़ी है और इनकी आवाज को बुलंद करती रहेगी।
कल्याण सिंह के श्रद्धांजलि को मना रही है। फिर से एक बार लखनऊ में बड़ा आयोजन है, पूरे उत्तर प्रदेश में होगा शोक सभा, क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, जब तक आदरणीय कल्याण सिंह जी जीते रहे, सबसे पहले तो मैं श्रद्धा सुमन अर्पित करता हूं और ईश्वर उनकी आत्मा को शांति दे, उनके परिवार को साहस दे कि इस दुख को बर्दाश्त कर सके। जब तक जीते जी आदरणीय कल्याण सिंह जी रहे, क्या हाल किया भाजपा ने, उन्हें पार्टी छोड़ने पर विवश होना पड़ा, दूसरी पार्टी बनानी पड़ी। और जो सम्मान उनके जीते जी उनको दिया है, लोधी समाज ने देखा है। आज आप उनके नाम पर श्रद्धांजलि सभा आयोजित करके क्या करना चाहते हैं? केवल वोट की राजनीति? मैं समझता हूं श्रद्धा सुमन अर्पित हम सब लोगों ने किया है और निश्चित तौर से केवल भारतीय जनता पार्टी लाभ की राजनीति करने के लिए उनके नाम को बेचने का काम कर रही है।